स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। DRDO TBRL, जिसे हम लोग बोलते हैं terminal ballistic research laboratory, Chandigarh की तरफ से ITI pass out candidates के लिए अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी निकाली गई थी, जिसमें कि आप सभी ने फॉर्म अगर अप्लाई किया था, अभी वहाँ पे जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है इसका एंड कुछ एक अपडेट का मेल आप सभी को आना स्टार्ट हो गया है। तो कमेंट करके आप लोग बताइएगा कि आपको क्या इसका मेल आया है अभी या नहीं आया है। एक कैंडिडेट्स के पास ये मेल आया था, उन्होंने हमको मेल किया है। आइए हम उससे दिखाते हैं आपको कि उसमें क्या-क्या चीज़ें आपसे कही गई हैं और अगर आपका सिलेक्शन हुआ है तो आपको क्या-क्या काम आगे फर्दर स्टेप करना है जिससे आप इस अप्रेंटिसशिप को ज्वाइन कर सकें। तो इस तरह का मेल आपको देखने को मिलेगा। फ्राइडे 9 जून 2023 को 5 बजे इतने सारे कैंडिडेट को यहाँ पे आप देखेंगे मेल किया गया। ये सभी वो कैंडिडेट हैं जो इसमें शॉर्टलिस्ट हुए हैं। देखिए इसमें है ना, regarding your selection for apprenticeship in TBRL, ठीक है। अब इसमें कुछ चीज़ें कही गई हैं। Dear candidate, refer advertisement number, ये 6 मार्च 2023 को जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया था जिसके फॉर्म भरे गए थे। अब इसमें ये कहा जा रहा है it is intimated that your candidature is being considered. यहाँ पे अगर आप सेकंड नंबर वाला पॉइंट देखें तो क्या लिख रहा है कि your candidature is being considered for apprenticeship training in this lab. If you are interested then register yourself on NAPS portal by 12 June 2023। अब आप सोच रहे होंगे कि 12 जून 2023 जैसे इसमें कहा गया रजिस्टर होने के लिए, हम पहले से रजिस्टर्ड हैं, क्या हमको रजिस्टर करना है? तो आपको रजिस्टर्ड नहीं करना है। NAPS basically क्या है आपका अप्रेंटिसशिप, जो apprenticeship India dot G O V dot in है उसी पोर्टल का नाम NAPS है। तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म भरे हो बट इस पर रजिस्ट्रेशन ना किए हो तो रजिस्ट्रेशन करके अपनी KYC करके अपनी प्रोफाइल को 100% 12 जून 2023 से पहले कंप्लीट कर लीजिए। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे तीसरा नंबर कहता है कि टू रजिस्टर योरसेल्फ, ठीक है, कैसे करना है, गूगल पे आपको सर्च करना है अप्रेंटिसशिप एंड रजिस्ट्रेशन कर लेना उस पर जाके। साथ में इसमें कुछ चीज़ें कही गई हैं कि रजिस्ट्रेशन के बाद, ठीक है, आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स उसमें अपलोड करेंगे, प्रोफाइल कंप्लीट करेंगे, ठीक। इसके बाद आपका एक अप्रेंटिसशिप कोड जनरेट होता है, ठीक है। जब भी आप उस पर रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपका एक अप्रेंटिसशिप कोड जनरेट होता है जो आप अपनी प्रोफाइल में जाके भी चेक कर सकते हैं। उस अप्रेंटिसशिप कोड को क्या करना है, इसी मेल पे, ठीक है, क्या करना है, इसी मेल पे आपको क्या कर देना है, रिवर्ट कर देना है रिप्लाई में, ठीक है। जिससे क्या होगा, आप रिवर्ट करेंगे तो आपको जो अप्लाई करने का लिंक है वो TBRL की तरफ से शेयर किया जाएगा और जब आप वो लिंक पा जाएं, वो मेल आपको आ जाए ऑफिस की तरफ से, तो आपको अपने कंसर्न ट्रेड में उस लिंक के थ्रू जाके अप्लाई करना होगा। बाद में आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो इशू होगा एज सुन एज आप जैसे अप्लाई कर देते हैं इस पर तब, एंड आपको कॉन्ट्रैक्ट जो है उसको भी एक्सेप्ट करना होगा इस अप्रेंटिसशिप को ज्वाइन करने के लिए। बाकी जो फर्दर यहाँ पे होगा, कोई मेरिट लिस्ट ऐसा जारी नहीं किया जाता अपडेट, आप सबको जो आएगा मेल ही आएगा। तो आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, ऐसा कोई भी मेल आप तक आता है तो उसे प्लीज़ हमारे साथ आप शेयर करना चाहें तो कर सकते हैं। Tech study ITI at the rate Gmail dot com पर, ठीक है। अब यहाँ बात कर लेते हैं एन ए पी एस वाला कोड आपको कैसे मिलेगा। तो वीडियो को लाइक आपने कर दिया होगा, नहीं किया तो कर लीजिए एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो apprenticeship India dot G O V dot in आपका एक पोर्टल होता है, इस पर आप जैसे ही आएंगे, ठीक है, आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। इसमें एक आपको लॉगिन का ऑप्शन मिलता है, ठीक है, एज अ कैंडिडेट आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपका अभी भी इस पर अकाउंट नहीं बना तो यहीं से आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, रजिस्टर एज कैंडिडेट क्लिक करके। तो आप यहाँ बारह जून से पहले रजिस्ट्रेशन कर लीजिए अपना, अगर आपने नहीं किया है। अगर पहले से किया है तो कोई बात नहीं, आप डायरेक्ट यहाँ पे क्या कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने में कोई डिफिकल्टी आए तो कैसे स्टेप बाय स्टेप रजिस्ट्रेशन करना है पूरा हमने समझाया हुआ है, वीडियो लिंक में है, वहाँ से देख के आप कर सकते हैं। जैसे आप सबमिट करेंगे ओ टी पी आपके मोबाइल नंबर पे आएगा, उस ओ टी पी को यहाँ पे एंटर करेंगे एंड लॉगिन करने के बाद आपका जो अप्रेंटिसशिप कोड की बात हुई है यही आपका अप्रेंटिसशिप कोड है। आप चाहें तो इसको कॉपी कर लें या चाहें तो अपनी प्रोफाइल का एक जो है यहाँ पे इस तरह से प्रोफाइल अपनी क्लिक करके उसका एक प्रिंट आउट निकाल लें और उसे भी साथ में आप स्कैन करके वहाँ पे मेल के साथ बाकी अपना जो डिटेल है, ठीक, अपना ये डिटेल ज़रूर इंटर कीजिएगा। इसके साथ में अपना नाम, पापा का नाम, वो सब कुछ आपको वहाँ पे मेंशन करना है। एंड आप जो फॉर्म भरे थे अगर उसका आपके पास कोई कॉपी है तो उसे भी आपको उसमें अटैच कर देना, अगर आपने कोई स्क्रीनशॉट या पीडीएफ रखा है उस केस में। और जैसे आप उस मेल का रिप्लाई करेंगे इसको टाइप करके, वहाँ से फिर आपको रिवर्ट में एक लिंक आएगी जिसके थ्रू आपको अप्लाई करके फिर आपको एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करके यहाँ पे जाके ज्वाइन करना पड़ सकता है। बाकी आप लोग बताइएगा किनका किनका सिलेक्शन TBRL में हुआ है एंड I hope आप स्टेप समझ पाए होंगे यहाँ से, ठीक है। जैसे आप इस नंबर को कॉपी कर लेते हैं, ठीक, यहाँ से इस नंबर को क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे या आप नोट डाउन कर लेंगे। इसे उस मेल में आप क्या करेंगे, जाके रिवर्ट कर देंगे, जिस मेल से आपको मेल आया हुआ है सिलेक्शन का, उसी में आप एक रिप्लाई कर देंगे तो आपको फिर वो लिंक शेयर कर दी जाएगी, ठीक है। उम्मीद करते हैं अब आप समझ गए होंगे स्टेप्स कैसे करने। अभी भी कोई डिफिकल्टी अगर आपको आ रही है समझ में तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कमेंट में, हम वहाँ पे आपको उसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं अगली अपडेट साथ अगले वीडियो में, तब तक thank you.